हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल पे नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो दोस्तों आज है 17 जनवरी 2022। बात करेंगे इस वीडियो पे टाटा ग्रुप का एंड पावर सेक्टर का एक दिग्गज company Tata power company limited के ऊपर, जिसके ऊपर मेरा बहुत पहले से रिकमेंडेशन था। इवन आज की डेट पे मेरा राय सेम है। तो दोस्तों आज की डेट पे tata power की अंदर लगभग डेढ़ परसेंट की तेजी के साथ साथ शेयर का जो लेवल वो बहुत ही क्रिटिकल रेजिस्टेंस पॉइंट्स के आसपास पहुंच चुका है और ये लेवल दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है tata power के ऊपर। और उसके साथ साथ दोस्तों बस कुछ घंटा पहले एक बम्पर न्यूज़ आया। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको न्यूज़ के ऊपर लेके चलता हूँ, बाकी टेक्निकल डिस्कशन बाद में करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम आ चुके हैं न्यूज़ के ऊपर इकोनॉमिक्स टाइम की वेबसाइट पे। दोस्तों ए टू जेड एक्सप्लेन करूंगा, सारे व्यूअर्स को रिक्वेस्ट करूंगा पूरा अंत तक वीडियो को डेफिनेटली देखना। तो सबसे पहला न्यूज़ दोस्तों यहाँ पे हेडलाइन तो आपने देख ही लिया, बट ये न्यूज़ का अपडेट देखिए। बस कुछ टाइम पहले ऑलमोस्ट पौने छः बजे के आसपास ये अपडेट हुआ। तो न्यूज़ का हेडलाइन आपके सामने है, Tata power renewable energy commissions 100 megawatt solar project in UP. जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अंदर एक फाइनली एक बहुत ही एक बोल सकते हो कि एक बड़ा प्रोजेक्ट यहाँ पे कंप्लीट कर चुका है tata power ने। तो उसके ऊपर थोड़ा सा हम डिटेल में देखेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, Tata power renewable energy limited has commissioned two solar power project of 50 megawatt each, मतलब दोनों मिला के 100 megawatt, right. UP in subsidiary of Tata power, मतलब tata power का ही जो subsidiary company Tata power renewable energy limited यानी शॉर्ट में TPREL has commissioned the solar project at Prayagraj and साथ साथ Bandra, a statement said on Monday. तो बेसिकली दोस्तों ये आज मार्केट बंद हो जाने के बाद ये न्यूज़ बाहर आया। और उसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो इसका फायदा क्या होगा, जैसे कि the project have been completed by TPREL, ये ऑलरेडी कंप्लीट हो गया, वही सबमिट किया within the agreed timelines days में। तो ये बहुत ही अच्छा न्यूज़ है। मतलब देखिए प्रोजेक्ट मिलना एक बात है, प्रोजेक्ट को टाइमली कंप्लीट करना वो और एक न्यूज़ है। देखिए कोविड चैलेंज, मतलब ये कोविड जो सिचुएशन बना हुआ था लास्ट दो साल में हमने देखा, इसके बावजूद भी कंपनी इतना बेहतरीन काम किया और टाइम से पहले दोस्तों यहाँ पे सबमिट कर दिया, जो कि एक बहुत ही अच्छा न्यूज़ है। तो डेफिनेटली दोस्तों हम सभी ने भरोसा करते हैं कि टाटा ग्रुप के ऊपर, इसलिए दोस्तों टाटा ग्रुप के कहीं ना कहीं एक ट्रस्टेबल ग्रुप माना जाता है। तो डेफिनेटली दोस्तों इसका तो पॉजिटिव इंपैक्ट हमें कल मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा। और उसके साथ साथ दोस्तों ये जो प्रोजेक्ट कंप्लीट किया, इसके थ्रू दोस्तों हर साल यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलमोस्ट 91,000, ठीक है, लाख टन यहाँ पे जो कार्बन एमिशंस हर साल यहाँ पे रिड्यूस होगा। मतलब जो पॉल्यूटेड गैस, चाहे आप मीथेन बोलिए, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, ये सारे गैस यहाँ पे रिड्यूस होगा, कम हो जाएगा।
तो दोस्तों पहला न्यूज़ के बाद हम अब पहुंच चुका है दूसरा न्यूज़ पे। ये भी आज का न्यूज़ है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये मॉर्निंग का न्यूज़ है, लगभग ग्यारह बज के तेरह मिनट का। इसका इंपैक्ट दोस्तों आज मार्केट के ऊपर देखने को मिल गया। तो बेसिकली न्यूज़ ये है कि टाटा मोटर्स की तरफ से जो यहाँ पे न्यूज़ आया है कि टाटा मोटर्स यहाँ पे आप बोल सकते हो कि एक टारगेट रखा है या गोल रखा है कि हर साल यहाँ पे टोटल पचास हजार electric vehicles next next financial year, मतलब स्टार्टिंग से यहाँ पे आप बोल सकते हो कि टोटल पचास हजार इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यहाँ पे प्रोड्यूस या आप बोल सकते हो कि प्लांट पे यहाँ पे मैन्युफैक्चर करना स्टार्ट कर देगा हर साल। तो डेफिनेटली एक अच्छा न्यूज़ है। देखिए अगर इसमें क्या फ़ायदा होगा tata power को, अगर कंपनी हर साल पचास हज़ार इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यहाँ पे जो कि प्लांट करता है, मतलब यहाँ पे प्रोड्यूस करता है या मैन्युफैक्चर करता है, तो डेफिनेटली वो जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आएगा उसे चार्ज तो कहीं ना कहीं करना पड़ेगा ना। अब टाटा ग्रुप के साथ साथ तो आपको टाटा मतलब टाटा मोटर्स के जो यहाँ पे व्हीकल्स है उसके साथ साथ आपको tata power का चार्जिंग स्टेशन भी मिल रहा है, जो कि आप चाहे तो अपना घर पे भी फिट कर सकते हो, अपना ऑफिस में भी फिट फिट कर सकते हो, या कहीं पे भी दोस्तों कोई भी पेट्रोल पंप हर जगह यहाँ पे सेट होने का प्लान कर रहा है। तो डेफिनेटली एक अच्छा न्यूज़ है, क्योंकि कंपनी का जो एक मेन रेवेन्यू सोर्स आप बोल सकते हो वो तो नो डाउट है tata power का, जो कि पावर डिस्ट्रीब्यूशन, पावर ट्रांसमिशन यहाँ से आता है। बट इन फ्यूचर की अगर हम बात करें वो धीरे धीरे दोस्तों अब धीरे धीरे रिव्यू जो रेवेन्यू है वो भी बढ़ता जाएगा ये particular electric vehicle charging station से। तो डेफिनेटली दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छा न्यूज़ है, ये दोनों ही न्यूज़ बेटर बहुत ही अच्छा है। नेक्स्ट अगर हम बात करें दोस्तों tata power के अंदर आज की डेट पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल के ऊपर क्लोजिंग दिया, जिस चीज़ को मैं स्टार्टिंग में बोल रहा था, और आज की डेट पे आप देख ही सकते हो दोस्तों काफ़ी अच्छा खासा डिलीवरी भी देखने को मिला। टोटल ढाई करोड़ के आसपास शेयर ट्रेड हुआ है, जिसके अंदर डिलीवरी उठाया जा चुका है छब्बीस परसेंट के ऊपर शेयर। अगर हम बात करें कंपनी का रिजल्ट भी आउट होने जा रहा है नाइन फरवरी को 2022। डेफिनेटली दोस्तों इंपॉर्टेंट डे है, चैनल के साथ जुड़े रहना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे तुरंत। चलिए ये तो हो गया न्यूज़ का सिलसिला, न्यूज़ का तो बहुत ही अच्छा था। अब हम बात करेंगे tata power की जो टेक्निकल चार्ट पैटर्न की पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इसको ध्यान से देखना दोस्तों, इसको स्किप मत करना, मैं बार बार बोल रहा हूँ, अदरवाइज यहाँ पे आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा, क्योंकि tata power आज की डेट पे बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल के ऊपर खड़ा है। यहाँ पे दोस्तों आपका डिसीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगर हम बात करें tata power आज लगभग डेढ़ परसेंट तेजी के साथ साथ tata power का जो आर एस I index निकल के आ रहा है वो है 71। कोई भी शेयर का आर एस I index अगर 70 क्रॉस करके ऊपर चला जाए तो उसे हम ओवरबॉट जोन कहा जाता है। तो इसका दोस्तों अभी शेयर का जो मूवमेंट है वो अभी ओवरबॉट जोन पे चल रहा है, मतलब आप बोल सकते हो कि बस अभी ऐसे ही मतलब थोड़ा सा ओवरबॉट जोन की बॉर्डर में आ चुका है। अब देखिए शेयर के अंदर लास्ट एक महीने से बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे एक बुल रन देखने को मिला। यहाँ पे आप देख सकते हो ठीक दिसंबर की मिड वीक से अभी जनवरी के मिड वीक चल रहा है, मतलब सेकेंड वीक हो चुका है ऑलरेडी, तो second third week mid week चल रहा है। तो डेफिनेटली एक महीने पे दोस्तों शेयर ऑलमोस्ट 18 से 20 परसेंट रैली हो चुका है, जिसके कारण शेयर के अंदर हमें ओवरबॉट जोन देखने को मिला। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जो लेवल्स है यहाँ पे दो मतलब एक बार नहीं बल्कि तीन चार बार यहाँ पे इसके पहले भी रेजिस्टेंस फेस किया था, यानी ढाई सौ रुपये के लेवल पे। यहाँ पे आप देख सकते हो नवंबर के टाइम पे भी कोशिश किया था इस लेवल को ब्रेक करने की, बट वहाँ पे अनफॉर्चुनेटली ब्रेकआउट नहीं लगा। उसके बाद मार्केट के अंदर भी हमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। उसके पहले भी आप देख सकते हो इस पर्टिकुलर लेवल को देखिए कंपनी की रिजल्ट की पहले, तो यहाँ पे भी ऑलमोस्ट दो सौ साठ पैंसठ तक पहुँच गया था शेयर अपना all time high all time high पे। उसके बाद भी शेयर के अंदर गिरावट दिखाई दिया। तो दोस्तों कल दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, इसीलिए क्योंकि कल या तो इस पार होगा या तो उस पार, मतलब या तो ब्रेकआउट लगाएगा tata power का शेयर एंड ढाई सौ रुपये के ऊपर जाके क्लोजिंग देगा इस लेवल पे, या तो इसके अंदर हल्का फुल्का करेक्शन देखने को मिलेगा। तो आपके लिए जो दो स्ट्रेटजी मैं आपको बता देता हूँ। नंबर वन, अगर ब्रेकआउट आता है और स्टेबल हो जाता है, मतलब जैसे कि आज की डेट पे हमने देखा कि ऑलमोस्ट 225 से 230 के बीच में tata power का शेयर काफ़ी अच्छा खासा स्टेबल नजर आ रहा है। मतलब जब लास्ट टाइम इसके अंदर तेजी हुआ था हमने देखा था ये जो पर्टिकुलर लेवल था 225 से 30 रुपए का लेवल, यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा स्टेबल हो रहा था, मतलब शेयर उसके नीचे नहीं जा रहा जनरली। तो ऐसे ही अगर स्टेबल हो गया, मतलब ये जो ढाई सौ रुपये का लेवल है इस लेवल के ऊपर अगर स्टेबल हो गया tata power का शेयर, तो इसका नेक्स्ट टारगेट रहेगा दो सौ सत्तर पचहत्तर के ऊपर भागना, और डेफिनेटली यहाँ पे tata power कामयाब भी हो जाएगा, क्योंकि लगभग अगर हम बात करें ऑलमोस्ट दो से ढाई महीने के आसपास हो गया है tata power की शेयर के अंदर कोई बहुत बड़ा रैली हमें देखने को नहीं मिला था। लास्ट टाइम देखने को मिलेगा अक्टूबर के टाइम पे। उसके बाद से देखिए शेयर के अंदर एक थोड़ा बहुत यहाँ पे गिरावट, मार्केट के अंदर भी गिरावट चल रहा था और उसके साथ साथ एक फ्लैट मूवमेंट देखने को मिला था। और इस बार दोस्तों जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, tata power के ऊपर बहुत ज़्यादा नजर रहेगा क्योंकि बजट भी आने जा रहा है। और इस बार दोस्तों इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की चार्जिंग स्टेशन जो कि मैं आपको डिस्कस कर रहा था उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा फोकस रहेगा इस बार बजट में। जैसे ये कुछ टाइम पहले न्यूज़ आया था, याद होगा आपको, मैं शेयर भी किया था tata power की वीडियोस पे। तो डेफिनेटली दोस्तों tata power एक इंपॉर्टेंट आप बोल सकते हो यहाँ पे होने जा रहा है इस बार बजट पे, क्योंकि पावर सेक्टर की अगर हम बात करें या चार्जिंग स्टेशन की बात करें तो डेफिनेटली यहाँ पे tata power बेहतरीन काम कर रहा है इंडिया के अंदर। उसका सीधा सीधा एग्जाम्पल आप न्यूज़ पे भी देख सकते हो। तो दो लेवल में आपको बता दिया, अगर शेयर के अंदर नीचे की तरफ गिरता है तो आपका जो बाइंग लेवल रहेगा 225 से 230 रुपए का लेवल, इस लेवल के आसपास या 232, 30, 33 पे भी आप बाई कर सकते हो। अगर ऐसा ना हो कि कल जो कि ब्रेकआउट का ही चांस सबसे ज़्यादा है, अगर ब्रेकआउट आया तो डेफिनेटली दोस्तों आप ढाई सौ रुपये के ऊपर जब शेयर स्टेबल हो जाएगा उस टाइम पे आप डेफिनेटली इसके अंदर बाई कर सकते हो। अब देखना ही है कि कल मार्केट कैसे रिएक्ट करता है। ये जो न्यूज़ आया है, प्रोजेक्ट कंप्लीट करके दिया, जो कॉन्ट्रैक्ट मिला था वो कंप्लीट करके दिया, डेफिनेटली उसका इंपैक्ट हमें पॉजिटिव आने का चांस है। अब देखना ही है कि कल कैसा रहेगा। तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना आपको क्या लगता है, कल ब्रेकआउट आएगा या करेक्शन होगा। वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।